एक लड़के के एकसिडन के बाद वा उपने होस्पिटल की खिटकी से एक ब्यूटिफुल सी लड़की को देखता है देखते हुए उसने नोटिस किया कि उस लड़के ने किसी का मर्डर कर दिया है कहानी में ट्विस तब आता है जब एक स्टेंजर का उसे मैसेज आने लग जाता है उसे उस मर्डर के बार में सब कुछ पता था अब आगे क्या होगा ये इस मूवी की मिस्ट्री है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको 2017 की एज ओफ इनोसंस ये मिस्ट्री थिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें अलग-अलग ट्विस्ट और टर्न साथ है तो अंदग इस वीडियो को ज़रू देखेगा अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन क्यारिक्टर कैंग से इंट्रोड्यूस होते है कैंग 19 अर्स है उसे अपने बाइक पर अलग-अलग प्लेसे पर जाना अच्छा लगता है उसका मानना है हमें लाइफ में जो भी चीज़ करनी है जो भी चीज़ चाहिए वो जल्दी से कर लेनी चाहिए बाद में हमें पच्छता ना पड़े आज भी हो कही जा रहा था तब आचाना से आगे की गाड़ी से एक टायर नीचे गीरा ये कैंग के गाड़ी पर आ रहा था तो इस वज़े से उसका बैलन्स चला गया नीचे गिरकर उसका एक्सिडन्ट हो जाता है इसके बारे में उपने पैरेंट्स को बता कर वरी करवाना नहीं चाहता था तो उपने फ्रेंड्स को उसने कॉल किया उसके फ्रेंड्स उसे हस्पिटल में एन्मिट करकर उसका बहुत ख्याद रखते है इन फ्रेंड्स में एक लड़की है जिसका नाम है जूली पर हम इसे जूली बिलाएंगे क्योंकि यह सारे नाम complicated ना हो जाए जूली के साथ उसका फ्रेंड भी था जिसका नाम था जाओ उसके फ्रेंड ने उसे कहा कि तुम्हें इस तरह के से इतना जाता घूमना नहीं चाहिए वो उन्हें भी वही बात बताता है कि लाइफ में हमें कुछ भी रिग्रेट नहीं करना चाहता उसके बेड के पास और एक पेशेंट था इस ओल्ल मैन को टाइपटीज बीपी है वो हमेशा होस्पिटल में रहता है उन्हें मेडिसिन देने के लिए एक नर्स है और ओल्ल मैन उस पर भी लाइन मारा था निकसिन में हम देखते हैं कि जूली कैंग के पास आई हुई थी एक्च्वल में उसे बहुत लाइक करती है पर कैंग को इसके बारे में पता नहीं जूली ने उसे का कि तुम्हें थैंक्फूल होना चाहिए कि एक मेडिकल स्टूडन तुमारी फ्रेंड है कैंग ने उसे का तुमारी इरिंग बहुत ही ब्यूटिफूल लग रही है ये सुनकर जूली को बहुत अच्छा लगता है आज क्यल कैंग इस हॉस्पिटल में बहुत जादा बोर हो रहा था तो खिटके से हमेशा पाहर देखता है सामने एक बड़ा सा घर था उसमें उसने देखा तो एक बहुत ही ब्यूटिफूल सी लड़की थी ये हमारी और एक में गारेटर है उसका नाम है जी है कैंग उसे देखकर बहुत इंट्रेस्टेड हो गया उससे सही से देखनी पा रहा था तो अपने फ्रेंड को कॉल लगा कर उससे सकोब ममझवा लेता है सकोब मिलने के बाद कैंग हमेशہ उसे देखनी लग और भाग गया वो वंडर करता है कि उसका आवास कैसा है उसका नेचर कैसा है क्या उसका कोई बॉफ्रेंड हो का उसे अपने मोबाइल पर एक मैसेज आया जो एक स्टेंजर से था वो उसे पुछता है कि तुम हो कौन स्टेंजर ने कहा मैं तुम्हारे पास के कैफे से ही बोल रहा हूँ कैंग को एक मैसेज़स बहुत ही कैजूल लगे एक दिन जब वो घर पर नजर अगरा था तो उसने नोटिस किया कि एक आदमी घर के बाहर से अंदर देखता है को उन पर स्पाय करकर वहाँ से चला गया था घर के बाद जो कैफे है यही बड़ी आदमी काम करता है फिर से रात में कैंग जिया के घर पर देख रहा था तो वो नोटिस करता है कि उसके मदर और फादर में फाइट चल रही थी इस फाइट में फादर ने मदर को नीचे गिरा दिया इसके बाद मदर और जी आई उसके रूम में गए यह कुछ डिसकस कर रहे थे जिया फिर फिर से अपने फादर के पास आई उसके पास एक sharp object था वो अपने फादर को मारने वाली थी तबी उस old man ने कैंग से उसका scope ले लिया कैंग क्या देख रहा है वो भी देखना चाहता था कैंग जिया को protect करने के लिए उस old man से उस scope ले लेता है इन दोनों में थोड़ा सा जगड़ा हो गया था जब उसने फिर से scope से देखा तो जिया के फादर नीचे गिरे थे उनका बहुत सारा खून मेह चुका था जिया और उसकी मदर ये blood को साफ कर रहे थे ये देखकर कैंग को बहुत ही शौक लगता है अगली दिन उसने और भी नज़र रखी फिर से coffee shop वाला आदमी घर के बाहर आया था कैंग के वास उसके nurse उसका check up करने के लिए वो गहती है तुम आगे के घर पर नज़र रख रहे थे old man ने मुझे बताया मैं समझ सकती हूँ आगे के घर में जो लड़की रहती है वो बहुत ही beautiful है नर्स के जाने के बाद कैंग ने फिर से नज़र रखी जिस कारपेट पर बलड पड़ा था उस कारपेट को धोने के लिए भेजा जाता है रात में कैंग को अपनी injuries की वाज़े से ज़रा pain होने लग जाता है उसने नर्स को बुलाया पर नर्स आसपास नहीं थी तो खुद चल कर उसे ढूणने लग जाता है उसने एक room में देखा कि नर्स किसे के साथ intimate हो रही है ये वही आदमी है जो नीचे का coffee shop चलाता है कैंग को ठीक लगने के बाद साइट पर आया और देख लेता है कि जिया ने जिस बैक को काड़ा था वो सेफ है या नहीं order देते हैं वो cafe owner से उसने बात की उसने जिया के बारे में उससे पूछा वो कहता है क्या तुम उस घर के लोगों को जानते हो मैंने सुना कि उनके घर में बहुत सारे जगड़े चलते है cafe owner कहता है कि मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है कैंग जब फिर से hospital में आया तो nurse उसे कहती है तुमारा room हम change कर रहे है कैंग बहुत जादा गुस्सा हो जाता है और तुमने मुझे यहा रहने नहीं दिया तो तुमारे और तुमारे boyfriend के बारे में मैं hospital के management को बता दूंगा nurse मानah नहीं रही थी कैंग कहता है कि अगर मैं उस room में नहीं रह सकता तुम मुझे hospital में रहना ही नहीं नहीं है वो फिर वहाँ से डिस्चार्ज दे लेता है और घर पर ही अराम करता है घर पर भी जूली उसका ख्याल रख रही थी घर पर उसे एक मेल मेलता है जिसमें लिखा है कि मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो तुम टेंजर में हो कैंग जिया को बहुत लाइक करता है और वो घर के अंदर गुज गया, घर में सारी चीज़े देखती हुए, वो जिया के रूम में आया, उसके रूम में मैप लगा था, जिस जगा पर वो जाना चाहती है, इसमें सारी जगा पर पॉइंट करकर रखा है, कैंग इमेजिन करता है, कैंग चाहता था कि जिया जिस भ करता है, वो कैफे में गई और कैफे ओनर के पास रो रही थी, इसके बाद वो जहाँ भी जाती है उसका पीछा करता है, पीछा करते करते कैंग को फिर से स्टेंजर से मैसेज आया, इसमें लिखा था, मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो, कैंग की जियावर नजर रखती फोटो उसने निकाली हुई थी, कैंग वंडर करता है कि हो कुन सकता है, वो सब पर शक करने लग गया था, इसके बाद वो जियावर का पीछा करते हुए, जहाँ पर वो काम करती है, वहाँ पर पहुच गया, उसने नोटिस किया इस ओफिस में वैकेंसी से, वो हमेशा जिय जहाँ के पास ही रहना चाहता है, उसे और भी जान लेना चाहता है, तो इसी वज़े से यहाँ पर अपलाई कर देता है, जौब मिलने के बाद स्टीट पर जाकर अलग अलग लोगों के सर्वे लेने का उसका काम था, यह सम्मीट करने के लिए जिया के पास आया, जिया कहत वाला था तभी उसका फ्रेइंड उसी मिल जाता है कैंग कहता है कि जूली को भी पुला लो कैफे में कैंगने देखा कि उसके होस्पिटल की नर्स कैफे ओनर और उसके फ्रेइंड भी थे वह इनी सब पर शक कर रहा था उसने फिस टेंजर को मैसेज किया कि तुम्हें सब घर क्यू रहे हूं? स्टेंजर का रिपला है कि मैं तुम्हें हेल्प करना चाहता हूं यह रिपला आने के बाद क्यांग सब के फोन कहा है यह देख रहा था बाकी लोग काम कर रहे थे और उसके फ्रेंज की फोन ही टेबल पर थे इसका मतलब है स्टेंजर इन में से कोई भी हो नहीं सकता अगले दिन कैंग अपने काम पर स्टेर्स के पास बैठा हुआ था कमपनी की कुछ ओफिसर डिसकस कर रहे थे कि जिया के फादर आजकल कमपनी में आनी रहे कमपनी के नाम पर उन पर बहुत बड़ा लोन है अब इसका क्या होगा ये सब सुनने के बाद कैंग जिया के पास आया उससे कहता है आजकल तुम्हारे फादर काम पर क्यों नहीं आ रहे जिया पुछती कि तुमने ऐसा क्यों कहा वो गहता है कुछ लोग तुम्हारे फादर के बारे में बात कर रहे थे जिया कहती कि मेरे बारे में भी बोल रहे होंगे सब को लगता है कि मेरे फादर की वज़े से ही मुझे जॉब मिला जिया उसे बता थी कि मेरे फादर सिर्फ जरा बीमार है वो थोड़ी दिर में वापस आ जाएंगे इसके बाद नेक सीन में जिया लंच कर रही थी तो कैंग उसके पास आ गया उसे बुशता है क्या कल रात तुम फ्री हो उसे एक अच्छे से रेस्टॉर्ण में लेकर जाना चाता है तब ही जिया की मदर वहाँ आ गई थी बहाँ जाकर जिया उससे बात करती है और फिर वो वापस आई वो कैंग के साथ डेट पर जाने के लिए मान गई थी जिया के जाने के बाद कैंग को मैसेज आया मर्डरर के साथ मजे कर रहे हो ये दोनों एक साथ बेटे थे इसकी फोटो भी स्टेंजर ने उसे भेजी हुई थी कैंग जल्दी से काउंटर रपोशता है कि यहाँ पर कोन बेटा था उसे पता जला कि एक लड़की थी जो ग्लासेस पहन थी है उसकी फ्रेंट जूली भी ग्लासेस लगाती है तो उसे लग रहा था कि शायद वही होगी वो उसे वीडियो कॉल लगाता है पर उसने देखा कि जूली अपने घर पर थी अगली दिन फिर जूली और कैंग ये दोनों डेट पर आये एक दूसरे से बात हि करते है जूली ने का कि मैं इस वर्ल्ड में अलग-अलग प्लेसीस घुमना चाहती हो कैंग जीजीस प्लेस पर जाकर आया था इन सारे प्लेस पे बारे मिमें उसे बताता है क्याता है लाइफ बहुत ही शौर्ट है हमें अभी के अभी से जी लेना चाहिए हम perfect moment का wait नहीं कर सकते अगर हमने इसा नहीं किया तो बाद में हमें regret करना पड़ेगा ये बात जुली को पसन आती है इनकी date बहुत अच्छी गई थी वो अब घर जा रही थी तो कैंग ने कहा मैं तुम्हें घर तक छोड़ देता हो उसे उसकी street का भी नाम लिया था इस पर जुली बहुत ही suspicious हो की वो कहती है तुम्हें मेरे बारे में बहुत सारी चीज़े बता है मैं कहा रहती हो मैंने इसके बारे में तुम्हें नहीं बता है क्याइंग की चोरी पकड़ी की उसे सब कुछ बढ़ता है मैं तुम्हारे घर के सामने के हस्पिटल में था मैं तुम्हें फर्स टाइम देखा तो तुम मुझे बहुत अच्छी लगी थी मैं तुम्हें बहुत ही इंटरस्टेट हो गया मुझे जब पता चला कि तुम कहाँ पर काम करते हो तो तुमारे पास रह सको इसलिए मैंने वही पर जॉब ले लिया मैं तुमें बहुत लाइक करता हो ये सब सुनकर जुली ने उसे गले लगा लिया इन दोनों को हक करते हो जिया के मदर के बॉड़ी गार्शनी ने देख लिया वो बहुत जादा गुसा हो गए थे कैंग को वार्निंग देते है कि जिया से जरद दूर रहना अगले दिन कैंग जब काम पर गया तो जिया उसे कही भी नहीं मिलती उसका घर भी बन पड़ा था इसके बाद वो डारेकली कैफे ओनर से आकर बात करता है वो से कहता है कि मुझे पता है कि तुम और जिया फ्रेंड हो वो कुछ टरबल में तुमें मुझे हेल्प करनी पड़ेगी कैफे ओनर ने का कि जिया को पता है क्यों मुझे कहा डूंड सकती है अगर उसे मेरी जरूरत होती तो मुझे ढूंड लेती है एक कैफे ओनर कैंग को वान करता है कि उसे ज़रा दूर रहो तुम उसके लिए सही नहीं कैंक जिया से फिर से मिलना जादा था पर मिलने का कोई भी वे नहीं है तो फिर वो डारिकली construction site पर पहुचा ये construction site जिया आपने बेटरूम से देख सकती है तो यहां बर उसने एक sign बना लिया पास जो cafe है, इस cafe का है sign था फिर वो इस कैफे में जाकर राद बर वेट करता है बाहर बारिश होने लग गई थी यही बर वो खड़ा होकर वेट कर रहा था सुबा होने के बाद फाइनली जिया उसके पास आगी वो कहती कि तुम बागल हो राद बर वो ही बेटा था यह दोनों एक दूसरे को गले लगा लेते जिया कहती कि अब उस घर में मैं नहीं रह सकती जेज भी जगावरे जाना चाते थे डारिक लिए उस जगावर निकल जाते कैंग जिया को एक बीच दिखाने के लिए लेकर आया वो गहता है जिस दिन मेरा एक्सिडन्ट हुआ था मैं इसी बीच पर आ रहा था मेरा एक्सिडन्ट नहीं होता तो मैं तुमसे नहीं मिलता वो गहता है तुमसे मिलने के लिए फिर से मेरा एक्सिडन्ट हो फिर भी वर्थिट होगा ये दूनों एक दूसरे के साथ बहुत एंजॉय करते है रात में होटेल में आकर इंटिमेट हो गए इसी तरीके से इनकी रिलिशन्शिप डेवलोप होती गई अब एक मंध हो चुका है ये पूरा मंध होटेल में ही थे यहाँ से जाने के लिए कैंग जरा अफसेट था तो जिया कहती है क्यों न हम और एक मंध रुख जाए कैंग इसके लिए एक्साइड़िट हो जाता है होटेल का सारा बिल जिया ने पेक किया ये फिर से बहुत एंजॉय करते है एक दिन घुमते घुमते कैंग को एक बाइक बहुत पस्थन आई जिया और कैंग अपने रूम में थे कैंग उसके ड्राइंग बना रहा था जिया बुचती है तुम मेरी ड्राइंग क्यों बनाते हो कैंग ने का मुझे हर एक beautiful चीज की drawing करना अच्छा लगता है जिया फिर उसे नीची लेकर गई वसमें कैंग के लिए वो bike buy कर ली थी वो इसके लिए बहुत ही excited हो गया यह दोनों फिर ride के लिए जाते है कैंग फिर wonder करता है कि जिया के पास इतने सारे पैसे आते कैसे है वो तो कोई भी credit card विगरा भी use नहीं कर रही जिया इस बात को पूरी दरीके से ignore कर देती है अब कैंग को फिर से stranger का message है इसमें लिखा था कि जल्दी से फिर से टाउन में वापस आ जाओ वरना जिया ने जो भी क्या है इसके बारे में सब को बता दूँगा कैंग इस stranger से मिलने के लिए city में पहुचा पर जिया के मदर के bodyguards उसे देख लेते है वो वहाँ से भागा पर bodyguard ने उसे पकड़ लिया था उसे बहुत मारते है उन्होंने उसे warning दी कि जया को फिर से वापस लेकर आओ वो वेचारा injured था तभी उसकी mobile पर एक वीडियो आता है ये वीडियो उस construction site का है और इस stranger उस construction site को खोद रहा था ताकि जया ने जो back गाड़ी थी हूँ बाहर आ जाए कैंग भागते भागते जल्दी से वहाँ पर पहुँच गया पर इस stranger वहाँ से भाग जाता है कैंग इस गड़े को भरने लग गया था पर construction worker ने notice कर लिया यहाँ पर पुलिस वगरा भुलाय जाते ये गड़ा खोदने के बाद उसमें से एक dead baby निकला कैंग को इस बात से बहुत बड़ा शौक लगता है इस सब की investigation हुई तो पुलिस को बता चला क्यों baby already dead था आगे के hospital से baby का specimen चोरी हुआ था और यहाँ पर guard दिया गया है जहाँ ये सारी चिज़े figure out नहीं कर पाता वो फिर directly वो hospital में बहुझ गया नर्स पर बहुत जादा गुस्सा हो चुगा था कहता है तुम्हें ये सब मेरे साथ कर क्यों रही हो क्या वो baby तुम नहीं गाड़ा था नर्स कहती कि मैंने कुछ भी नहीं किया है बेबी का specimen hospital से गायव हो चुगा था जिया के father इस hospital की owner थे वो कहती है कि जिया के father ने इसके बारे में report करने के लिए मना किया था कैंग ने नर्स को इसके साथ जो भी हो रहा है ये सारी चीज़े बताए नर्स कहती कि अगर तुम्हें लगता है कि जिस stranger ने तुम्हें message किया है वो और इस baby को चुराने वाला एक ही person है तुम्हें बताए कि वो कोन है security footage से में पता चल गया था कि baby को किसने चुराया था डारेक्टर ने मुझे इसे report करने से मना किया क्योंकि उसकी daughter ही थी ये सुनने के बाद कैंग directly जिया के पास बोचता है पर जिया के बाद जूली आई हुई थी उसके हाद में acid है जूली पुछती है कि अपने फादर को मारने के बाद तुमने body का क्या किया जिया ने कहा कि उस बैग में बच्चों के खिलोने थे जूली इस बात को मान दी नहीं तभी वहाँ पर कैंग बोच चुगा था जिस stranger का कैंग को message आ रहा था ये जूली ही थी उससे कहती है तुम अपने आखों से जो भी देख रहे थे उस पर बिल्यू नहीं कर पा रहे थे मैं चाहती थी कि जिया के फादर की बोड़ी मिलने के बाद तुम ये पता चल जाए कि जिया एक killer है मैं तुम से प्यार करती हूँ इसी वज़े से सब मैंने किया कैंग फिगर आउट नहीं कर बाता कि उसने जो भी देखा था ये जूली को कैसे बता था जूली कहती है तुमें मैंने जो scope दिया उसे मैंने एक camera install कर दिया था उसके phone में भी उसने एक tracker लगा दिया है जूली भी हमेशा उसका पीछा कर दी थी हमने movie में देखा था कि कैंग को जब शक आया था तो उसने जूली से डारेक्ली video call पर बात की थी इसके explanation में जूली कहती है कि मेरा friend ये सब करने में मुझे help कर रहा था इनके पास और एक mobile था इस वज़े से कैंग कुछ भी figure out नहीं कर बाया जूली का friend भी हाँ पर पहुच जाता है उसे समझाने की कोशिश करता है वो भी उसे बहुत प्यार करता था कैंग को जूली की feelings के बारे में पता नहीं था इसके लिए उस्वारी कहता है जूली और भी उसे समझाने की कोशिश करती है कहती है तुम बहुत ही lucky हो self submission हो तुम्हें मेरी तरह किसी पर भी depend रहने की जरुवत नहीं है वो कहती है मैं सिर्फ कैंग का फायदा उठा रही थी मैं मेरी लाइफ से बोर हो चुकी थी तो मुझे कुछ चेंज चाहिए था जूली और भी ज़्यादा डिस्टरब होगी उसके हाथ में acid था जो अपने आप पर वो डालने वाली थी जिया जल्दी से उसे इसके हाथ से निकाल लेती है तो उसका खुद का हाथ भी थोड़ा सा burn हो गया था इसके बाद police school आया गया और जूली उनके साथ चली जाती है सबके जाने के बाद कैंग जिया से बात करता है कहता है तुमने अपने फादर को मार डाला पर फिर भी मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं परता कि तुमसे प्यार करता हो और तुम्हारे साथ ही रहना चाता हो जिया कहती कि अभी अभी मैंने तुम्हारे बारे में जो भी कहा ये सब कुल चीजे सच थी मैं सिर्फ तुम्हारे यूज कर रही थी इसके बाद वो अपनी मदर के साथ गाड़ी में चली जाती है क्यांग उसी इस तरीके से जाने नहीं दे सकता था उसने भी उसका पीचा किया वो गाड़ी रोग नहीं रही थी तुम मोटर साइकल को आगे किया और अपना एक्सिडन्ट करवा दिया जिया उसके पास है कहती है ये सब तुम कर क्यों रहे हो गाड़ी से जिया के साथ उसके फादर में निकलते है फादर ने का तो इतने दिन तुम इसके साथ थी जिया कहती कि क्या मुझे हग नहीं कि मैं किसी से प्यार कर सकूँ फादर जिया से गहते तुम जो जाओ वो कर सकती हूँ पर मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ चलो जिया कैंग के पास ही रुकी उस राद जो हुआ था इसके बारे में जिया उसे बताती है वो कहती है एक्चुल में वो आदमी मेरा फादर नहीं है मैं अगर उसके घर में रही तो लोगों को शक होगा इसलिए हमने उस टोरी बना दी है जिया और इस बिजनसमैन की अलग रिलेशन है ये बिजनसमैन उसे बहुत सारे पैसे देता है इसके बदले में जिया उसके साथ इंटिमेट होती है उसके घर में रहती है कैंग को बहुत बड़ा शौक लगा जिया कहती कि मैं प्रेग्नन थी जिस राद तुमने देखा था मेरी और बिजनेसमैन की बीच में फाइट चल रही है उस रात में बहुत जादा डिस्टरब थी मेरी मदर को लग रहा था कि बिजनेसमैन अब मुझे छोड़ देगा इसी वज़े से वो गुसा हो गई थी पर उस बिजनेसमैन ने कभी भी जिया का साथ नहीं छोड़ा उस रात कैंग जब स्कोप से नज़र रख रहा था तभी ओल्ल मैन ने उसे उसकोप ले लिया था उतने टाइम में बिजनेसमैन ने अपने बिमारी की वज़े से खुन की उल्टिया की थी उसे कैंसर था इसके बाद उसका इलाज करने के लिए वो बिजनेसमैन वहाँ से चला गया था जिया बहुत ही डिस्टरब थी वो पहले ही अपने बेबी के लिए बहुत सारे खिलों ने लेकर आई थी तो सारे खिलों ने उसने एक बैग में डाले उसने अपने बेबी के सारे toys as a farewell पास के construction site में गार दिया यही सारी चीज़े कैंग ने देखी थी वो गहती में मेरी life में सिर्फ change चाहती थी और फिर वो कैंग से मिली कैंग पूछता है क्या कभी तुमने मुझसे प्यार किया था जिया इस पर गुझ भी नहीं बोलती जिया ने decide क्या है कि बिजनेसमैन के साथ ही रहना चाती है वो बेचार हार्ट ब्रोकन होकर वहाँ से चला किया फिर से अपने college को continue करता है इसके बाद movie में directly 10 साल बीच चुके है वो फिर से जिया के घर के पास के कैफे में ही आया जिया अब वहाँ नहीं रहती वो कैफे ओनर को देखता है तो उसने अब नर्स के साथ शादी कर ली थी यो दोनों बहुत ही खुश थे कैंग ने उसे बात की जिया के बारे में बूचा कैफे ओनर कहता है कि बिजनेसमैन की लास्ट डेव में जिया ने उसका बहुत खैल रखा एक्चुल में बिजनेसमैन को उसकी कमपनी में उसके पार्टनर ने धोका दिया था ये केस भी चल रहा था इसमें भी जिया ने उसे सपोर्ट किया ये केस वो बिजनेसमेन जीत गया बाद में उसकी डेथ होकी और जिया घर छोड़कर चली की कैंग बुच्छता है कि अब वो कहा है कैफे उन्हार ने उसे कहा कि वो अलग-अलग प्लेसेस घूमती रहती है हर जगा से तुम्हारी लेक पोस्ट कार्ट भेशती है उसे पता था कि कभी ना कभी तुम इस कैफे में वापर्स आओके है कैंग रियलाइस करता है ये 10 साल पहले उसकी एच कम थी उसकी एजुकेशन कंप्लीट नहीं थी जिया चाहती थी कि अपनी लाइफ में वो आगे जाए वो अब सक्सेस्फूल है और जिया की लोकेशन भी उसके पास है वो शूर था कि जब वो वहाँ जाएगा तो जिया उसका वेट कर रही होगी ये दोनों फाइनल एक दूसरे से मिल गए जिया हमेशा से उससे प्यार करती थी पर बिजनेसमैन बिमार था उसे इस तरीके से छोड़ कर वो नहीं जा सकती थी इसलिए उसने उसका खैल रखा कैंग को भी अपनी लाइफ डेवलोप करने का एक अच्छा सा चांस उसने दिया इसके बाद ये दुनों फिर से मिले है इसे के साथ इस मूवी के हैपी इंडिंग हो जाती है अगर आपको एक्स्प्लेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा ने बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहतो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूग के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये